हेलो और वेल्कम बैक टो बुद्धा फार्म्स काईज आज की यह वीडियो बहुत ही जाधा अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में आपके लिए सेंट बर्ना डॉग ब्रीड की फीमेल लेकर हूं जो की अविलेबल है फ्री अडॉप्शन के लिए क्योंकि वीडियो में आगे बताने वाला हूं कि आप इस डॉप कैसे कर सकते हैं तो अगर आप भी एक अनिमल लवर हैं चाहते हैं किसी होमलेस अनिमल को अडॉप करना तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को आल पर रख सकते हैं ताकि मैं जो भी लेटे इस वीडियो उपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए आपको सबसे पहले सो सबसे पहले बात करते हैं इस जोग ब्रीट के बारे में जिससे आप डिसाइड कर पाएंगे कि यह डॉग आपको अडॉप करना चाहिए या फिर नहीं सो गैज इस डॉग ब्रीट का नाम है सैन बर्नार्ड यह बहुत ही हैवी बहुत ही बलकी होते हैं जिसकी वैसे इनकी डायट भी काफी जादा होती है गैज यह डॉग ब्रीट थोड़ी सी लेजी है और गार्डिंग के लिए डॉग ब्रीट नहीं बनी बट यह लुक वैस बहुत ही beautiful होते हैं and एक बहुत ही अच्छे family dog होते हैं वैसे ये दिखने में बहुत ही बड़े बहुत ही aggressive से होते हैं but trust me guys ये आपको कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाते है guys although ये एक perfect family dog है बट इन्हे थोड़े जादा space की जरूरत होती है so अगर आपका रह dog breed की एक female dog है and इसकी ये जभी 12 months की हुई है and इसकी सारी vaccination भी complete है guys इस female के भी थोड़ी और growth होनी बांकी है because ये 18 months तक अपने full growth करते है also इस female में अभी तक first heat नहीं आई है अगर आपको इन सब चीजों से कोई problem नहीं है तो आप इस dog को हमसे adopt कर सकते है बस condition सिफ ये रहेगी कि आपको इसकी proper care करनी होगी इसकी diet का खास ध्यान रखना होगा बस अगर आप ये सब कुछ कर सकते हैं तो आप इस dog को हमसे adopt कर सकते है guys इस female को adopt करने के लिए आपको इस video के description में हमारा contact number मिल जाएगा so आप उस number के तुरू contact करके इस dog को हमसे adopt कर सकते है guys ये female all over India कहीं पर भी deliver हो जाएगी बट हमें इसे by road भीजवाना होगा because ये giant size की है so अगर आप उस delivery का cost bear कर सकते हैं तो हम इस dog कहीं पर भी भीजवा देंगे guys इस dog की फिलाल की location राइपूर की है so I hope आपको इस beautiful ज़रूर से पसंद आई होगी thank you so much for watching